Sat Sri Akal, welcome to Bluebird Trivo. Canada से क्या बिग अपडेट चल रही है और किन किन को वीज़ा मिल रहे हैं और प्रोसेस टाइम क्या चल रहा है, आज की वीडियो में हम इसी पे बात करेंगे। इस वीक की क्या न्यूज़ रही है कनाडा की। सबसे पहले यदि आप वीज़ा अप्लाई करने जा रहे हैं कनाडा का तो आपके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है कि कनाडा अभी तक वीज़ा रिज़ल्ट बहुत बढ़िया दे रहा है और बहुत सही रिज़ल्ट आ रहे हैं। मीन्स की जो एलिजिबल कैंडिडेट है, जिनके डॉक्यूमेंट कंप्लीट है, उन सबको ऑलमोस्ट वीज़ा मिल रहा है। और यदि आपका प्लान भी है कनाडा वीज़ा अप्लाई करने का, ज़रूर करें, बट कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी होंगी, वो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। जब भी आप कनाडा का वीज़ा अप्लाई करने जा रहे हैं तो उस टाइम पे एक ध्यान रखें कि कनाडा में एप्लीकेशन जब आप सबमिट करते हैं तो वो ऑनलाइन सबमिट होती है। तो ऑनलाइन फाइल जो सबमिट होती है उनके रिज़ल्ट भी ऑनलाइन आएंगे और उसके बाद आपने पासपोर्ट जो है एम्बेसी में सबमिट करना होता है स्टिकर वीज़ा के लिए। तो एक कई, जब वीज़ा ज़्यादा लगते हैं तो उस टाइम एक फ्रॉड भी चलता है, तो उस फ्रॉड से बच के रहें। आपको प्रोसेस पता होना चाहिए कि वीज़ा लगता कैसे है और क्या प्रोसेस होता है। तो मैं एक सिंपल सा एक प्रोसेस बता रहा हूँ आपको, क्योंकि काफ़ी लोगों के साथ ये फ्रॉड हो चुका है कनाडा वीज़ा के नाम पे। जब कनाडा में आप एप्लीकेशन करते हैं तो आपकी ऑनलाइन एप्लीकेशन जाएगी, एक email सबसे पहले आपके पास आएगी फाइल सबमिट होने की, उसके बाद आपको एक एप्लीकेशन नंबर असाइन होगा, उसकी एक आपके पास email आएगी। Then आपके Biometric अपडेट होने, यदि आपने Biometric पहले दिए हुए हैं तो सेकंड टाइम आपके Biometric नहीं होते हैं तो Biometric अपडेट की एक email आएगी, नहीं तो आपको एक Biometric लेटर आ जाएगा जिससे कि आपने Biometric देने वीएफएस में जाना है। यदि आपका वीज़ा अप्लाई हुआ है और इस तरीके से अप्लाई हुआ है कि आपके Biometric नहीं हुए और आपका रिज़ल्ट आ गया है, तो यदि कोई कह रहा है कि हमने एप्लीकेशन करी है, आपका वीज़ा आ गया और आप अभी तक Biometric देने ही नहीं गए हैं, तो समझ लो कि आपके साथ फ्रॉड हो रहा है, फ्रॉड हुआ है आपके साथ। तो उस केस में अपना पैसा सेफ रखें, किसी को पैसा ना दें। बट ये चीज़ कईयों के साथ हो चुकी है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि इस चीज़ से आप बच के रहें, क्योंकि हमारे पास कुछ रिसेंट क्वेरीज इस तरीके की आई हैं जिनके वीज़ाज लग चुके हैं, स्टिकर भी लगा दिए गए हैं, बट उन्होंने Biometric भी नहीं दिए और उन्होंने कोई फाइल उनके पास सबमिट हुई ऑनलाइन, इसका भी प्रूफ नहीं है, और वो फ्रॉड वीज़ा है, यानी उनसे पैसे काफ़ी ले लिए गए हैं। और इस तरीके के केस और भी हुए हैं। अभी रिसेंट में एक एयरपोर्ट से भी किसी को वापस किया गया, तो उसकी न्यूज़ भी जो आई थी कि उनको भी एयरपोर्ट से इसलिए वापस कर दिया गया था क्योंकि जो स्टिकर उनके पासपोर्ट पे लगा था वो एक डुप्लीकेट वीज़ा था, जो सिर्फ उनसे पैसे लेके उनके स्टिकर लगा दिया गया था और उनके कोई Biometric भी नहीं हुए थे। इसलिए आपके साथ ऐसा ना हो, ये प्रोसेस समझ लें कि Biometric होना बड़ा ज़रूरी है। और वीज़ा आने के बाद एक पीपीआर आता है और पीपीआर आपका वीएफएस में दोबारा सबमिट होता है और उसके बाद आपको जो है रिज़ल्ट मिलता है। उसके बाद जो वीज़ा स्टिकर आपके पासपोर्ट पे लग के आता है। तो इस चीज़ों से बच के रहें, ऐसे फ्रॉड में ना फंसें।
और सेकंड जो फ्रॉड हो रहा है वो ये हो रहा है कि आपसे इसी नाम पे पैसे ज़्यादा मांगे जा रहे हैं कि हम आपका गारंटीड वीज़ा लगवा के देंगे ही देंगे। तो इस फ्रॉड से भी बच के रहें, कोई भी आपको गारंटेड वीज़ा नहीं दे सकता। कोई ये कहे कि मेरी एम्बेसी में सेटिंग है, तो मैं एक आपको एक कॉमन सा टिप देता हूँ यहाँ पे कि एम्बेसी में सेटिंग हो ही नहीं सकती किसी की, क्योंकि जितने भी कनाडा के रिज़ल्ट आ रहे हैं वो सारे के सारे रात को आते हैं, मतलब कि उस टाइम कनाडा में दिन होता है। तो एप्लीकेशन कनाडा में चेक हो रही है, दिल्ली में चेक नहीं हो रही है। तो जब आपकी एप्लीकेशन कनाडा में चेक हो रही है तो दिल्ली में किसी की सेटिंग क्या करेगी? और कनाडा कोई करप्ट कंट्री नहीं है जहाँ पे आप मतलब पैसे दोगे और वीज़ा आप ले आओगे, ऐसा पॉसिबल नहीं है कनाडा में। तो मतलब कोई एक सिंगल पर्सन करप्ट हो सकता है तो पूरा का पूरा सिस्टम करप्ट होना पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए ऐसी जो बातें हैं उनसे बच के रहें। और कनाडा को जो भी अपडेट है वो यही है कि रिज़ल्ट्स बहुत बढ़िया हैं, प्रोसेस टाइम बहुत अच्छा चल रहा है। आप जब फाइलिंग करते हैं तो आपको within one month visa result मिल रहे हैं और कुछ केसेस में फिफ्टी डेज़ तक जा रहे हैं। और Biometric होने के बाद आपको नॉर्मल twenty to twenty five days he wait करना है और आपका रिज़ल्ट जो है आपको पॉजिटिव मिलने के चांस ज़्यादा है। और इसमें कुछ केसेस में ऑटो रिफ्यूज़ल आ रही है जो रिफ्यूज़ल विद इन टू और थ्री डेज़ में आ जाती है। कुछ केसेस में ऑटो रिफ्यूज़ल आ रही है जो नॉर्मल आठ से दस दिन में आ रही है। तो इन केस आपकी ऑटो रिफ्यूज़ल आ जाए तो दोबारा ज़रूर अप्लाई कर दें। ऑटो रिफ्यूज़ल से ना डरें क्योंकि वो एक सॉफ्टवेयर उन्होंने लॉन्च किया हुआ है और वो आपकी एप्लीकेशन खुद ही असेस करके उसके अकॉर्डिंग रिजल्ट दे देता है, तो उससे ना डरे, री एप्लीकेशन ज़रूर करें। तो अभी मेरा कहना यही है कि रिजल्ट्स अच्छे हैं, आपको ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। एप्लीकेशन आपकी सही तरीके से लगी ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि एप्लीकेशन में जिन जिन चीज़ों का ध्यान रखना होता है वो बहुत आपको केयरफुली करनी पड़ेंगी। एप्लीकेशन फॉर्म आपको ध्यान से फिल करने होंगे, कवर लेटर आपको बड़े ध्यान से बनाना होगा, ट्रैवल प्लान एक बहुत अच्छा बना के आपको वीज़ा अफसर को देना होगा। साथ में आपको अपना जस्टिफाई करना होगा कि आपने टूरिस्ट वीज़ा क्यों अप्लाई कर रहे हो और क्या रीज़न है टूरिस्ट वीज़ा पे जाने के। ये सारी चीज़ें आप बड़े सही तरीके से एक्सप्लेन करके वीज़ा फाइलिंग में करेंगे तो आपके वीज़ा रिज़ल्ट जो है वो पॉजिटिव रहने के चांस हाई रहते हैं। रिज़ल्ट अच्छे आ रहे हैं, इसकी अपडेट हमने आपको दी है और इन चीज़ों का ध्यान रख के अपनी एप्लीकेशन करें तो आपको रिज़ल्ट भी अच्छे मिलेंगे और आप फ्रॉड से भी बच सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी, आपकी हेल्प करेगी वीज़ा लेने में। वीडियो अच्छी लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ।